इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Zilargyn सैशे एक पोषण पूरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये शुगर फ्री है जो ऑरेंज फ्लेवर में आता है। ये शरीर के कार्यों के विकास और अच्छे रखरखाव में मदद करता है, मुहासे के साथ मदद करता है और उपचार प्रक्रिया करेगा। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, एल आर्जिनिन शरीर में नाइट्रिक ऑक्साइड नामक रसायन में परिवर्तित हो जाता है। दो, शरीर में वृद्धि हार्मोन, इंसुलिन और अन्य पदार्थों की रिहाई को उत्तेजित करता है। तीन, जिंक मानव शरीर के समुचित विकास और रखरखाव के लिए आवश्यक है। चार, प्रतिरक्षा और पाचन तंत्र का उचित कार्य। पाँच, तनाव के स्तर में कमी, चयापचय में सुधार। छह, मुहासे और घावों के उपचार की बढ़ी हुई दर। सात, फोलिक एसिड विटामिन सी की कमी के कारण अनीमिया के लिए प्रयोग किया जाता है। आठ, शरीर को स्वस्थ नई कोशिकाएं बनाने में मदद करता है। नौ, शरीर को पोषण और शक्ति प्रदान करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।